हलो दोस्तों मैं आप सभी का दोस्त मनु यादव। आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप काफी बाई कमेंट कर रहे हैं मेरे पास कि बाई अपनी एक्स्ट्रीम 125R का ब्रेक टेस्ट ले क्या हो कि ब्रेकिंग कैसी है। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि बाई के अंदर ABS दिया गया है जो कि इस सेग्मेंट में दूसरी बाईक में नहीं आता है तो क्या ABS एक्चुल में बढ़िया तरीके से काम करता है ब्रेकिंग में कितना इस्टेबल रह पाती है बाईक कितना ज्यादा अच्छे तरीके से रुक पाती है कितनी दूरी के अंदर रुक पाती है और कितना ज्यादा confidence हमें ये बाईक देने वाली है तो चलिए कर लेते हैं अपनी वीडियो को शुरू तो भाई बाईक को मैं लेके आ गया हूँ खाली रोड पर जितना maximum खाली हो सकता था उतने खाली रोड पर लेके आया हूँ कोई एक आदे विकल आ रहे हैं बाई पीछे का सइड में देखि खाली है वैसे कोई एक आद विकल आ रहे है लेकिन रियर व्यूप में देखके ब्रेक वगएर्ट्च करने वाला हूँ तो एक बर बाई शुरू में 40 की आ यूज़ करके देख लेता हूँ बिल्कुल हाइडली यूज गरूँगा भाई जितना मैक्सीमम हो पाएगा उतना हाड तरीके से मैं यूज गरने वाला हूँ ब्रेक तो भाई अभी लगबग 40 की स्पीड पर भाई गमारी चल रही है पीछे से कुछ भी नहीं आ रहा है और भाई ब्रेक यूज किया है मैंने और टायर इसकीड होने का निसान मा आप लोगों को दिखा देता हूँ अभी इसका वहां से यहां तक भाई टायर इसकीड हुआ है मालब इसकीड नहीं हुआ वैसे लेकिन निसान पड़ा है वो वो जो ग्रिप वगरा हो जाती है उसके कारण से निसान पड़ा है तो 40 की स्पीड पर काफी स्टेबल तरीके से बाई कुर गई है अभी 60 की स्पीड पर टेश्ट करते हैं एक बार भाई अभी लगबग 60 की स्पीड पर भाई कमारी चल रही है बाई इस्टेबल तरीके से रुक गई है काफी ज्यादा इस्टेबल तरीके से बाई कर गई है मतलब जो ABS है ABS अपना काम भाई बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से कर रहा है तो braking में stability की कोई issue नहीं आ रहा है खैर मतलब ऐसा नहीं लग रहा है कि भाई brake use करते time stability खराब हो रही है इधर उधर disbalance हो रही है भाई ऐसी समस्य नहीं आ रही है भाई अभी मैं थोड़ा सा आगे चलके एक बार utern ले लेता हूँ पीछे से भाई कुछ भी नहीं आ रहा है तो भाईक भाई 80 की स्पीड पर पहुँच गई है लगबग 85 की स्पीड पर brake use किया है भाई मैंने और काफी सही तरीके से रुख गई है जो पीछे वाला टायर है पीछे वाला टायर तो definitely skid होने वाला है थोड़ा बहुत विकोज पीछे की साइड में ABS नहीं दिया गया है तो पीछे वाले टायर के skid होने की तो भाई देखो समस्या नहीं बोल सकते हैं नॉर्मल ड्रम ब्रेक के अंदर भाई थोड़ा बहुत इसकी ढोगा अगर इतनी आई स्पीड पर अपन ब्रेक यूज करेंगे तो अभी थोड़ा पीछे जाके वापस एक बार 108 की स्पीड पर और चेक करने वाला हूँ है क्योंकि 100 की स्पीड पर यार ब्रेक यूज करना थोड़ा सा रिस्की हो जाता है तो गैप उसके अंदर होना चीए विकोज 125 सिसी बाई के तो यह लगभग इसके मैक्स पर पोच जाती है 100 पर अभी भाई लगबग 100 पहुच गई है और 100 की स्पीड पर भाई रुकने में देर तो काफी लगा रही है लेकिन रुक जा रही है इस्टइबिलीटी की समस्या नहीं आ रही है बाई मत्लब ऐसा फील्ड नहीं हो रहा कि 100 की स्पीड पर अगर में ब्रेक यूज कर रहा हूँ तो एक सो पेकिंग में कोई समस्या ग्रिप कैसी है वह वह आप टायर देखके पता लगा सकते हो वह टायर का कलर ही चेंज हो गया वह ब्रेक यूज करने के कारण तो भाई ब्रेक टेस्ट वगएरा भी मैंने कर लिया है को ओर डिमांड हो तो को ओर डिमांड बता वह वह चीज भी मैं आप लोगों के लिए कर दो कि यह दो दो कर दो दो की एर क्या कर दो को कर दो है वी वी वाच